तो अब जो है उस क्रम के जो छे प्रमान है उन प्रमानों के बारे में यह से बताया जा रहा है कि उस क्रम के जो छे प्रमान है वो और उन छे प्रमानों में से एक एक करके सबका लक्षन उदारण से यहाँ पर दिया जाएगा अब कहा रहें तत्र शट प्रमाणानी छे प्रमाण है उस क्रम के कौन कौन से शुरुति अर्थ पाठ स्थान मुख्य और प्रवृत्ति ये छे इसके प्रमाण है ठीक है आख्यानी मतलब इस तरह से कहे गई है इनमें सबसे पहला जो प्रमाण है क्रम का वो है शुरुति प् क्या है क्राइब का साक्षात बोध कराने वाला सथ ठीड मतलब शूरूति के सुनने मात्र से यह पता चल जायेगा कि यह क्रिया के बाद की जाएगी अमुक क्रिया के पस्चात अमुक क्रिया का अनुष्ठान करना चाहिए यह पूर्वा परभाव जो है इसका ग्यान हमें शुति के सुनते ही हो जाएगा तो इस क्रम पर वचन को कहते हैं शुति शुति नाम का प्रमान क्रम के अंतरगत आने वाले शुति नाम का प्रमान ठीक है मतलब क्रम बोधक शब्द को शुति कहा जाता है और यह शुति दो प्रकार की होती है कौन कौन सी केवल क्रम परम और तद विशिष्ट पदार्थ परम ठीक है केवल क्रम परम और इस क्रम से विशिष्ट जो पदार्थ है क्रम विशिष्ट परम इसको कह सकते हैं तो ये दो प्रकार की ये हश्रुति होती है पहला वेद केवल क्रम परम क्या है ये तत्र इन दो पदार्थों में से वेदम कृत्वा वेदिम करोती इती केवल क्रम परम केवल क्रम परम का उधारन है कि वेदम कृत्वा वेदिम करोती अब वेद माने होता है कुशमुष्टी मतलब वेदी बनाने से पहले कुशमुष्टी बनाए जाते है कुशा से कुछ बनाया जाता है उसे कुशमुष्टी कहते हैं तो पहले उसको बनाया जाता है मतलब उस कुसमुष्टी को बनाने वाली विधी भी कोई दूसरी है कोई दूसरे मंत्र है वेधी बनाने के लिए उप्युक्तर जो मंत्र है वो भी कोई दूसरे मंत्र है यहाँ पर यह विधी सिर्फ इतना बताएगी कि आपका क्रम क्या होना चाहिए कि वेदम आप पहले कुश्मुष्टी बनाएंगे उसके बाद आप वेदी बनाएंगे यज्य शाला बनाएंगे ठीक है तो सिर्फ क्रम को बताने के लिए है यह थी केवल क्रम परम कि पहले आप कुश्मुष्टी बनाएंगे वेद बनाएंगे और उसके बाद वेदी वो वचन वो मंत्र कोई और ही है वे दूसरे मंत्र है यहां पर यह केवल क्रम को बता रही है इसलिए कि पहले वेद बनाओ फिर वेदी बनाओ ठीक है इसलिए इसको केवल क्रम परम कहा गया ठीक है अब जो दूसरा है क्रम विशिष्ट परम ठीक है क्रम विशिष्ट पदार तो इसका नाम ऐसा क्यों पड़ा तो कह रहें वशट करतु हूँ प्रथम भक्ष है कि वशट करता जो होगा वह पहले खाएगा अब वशट करता क्या होता है रिगवेद का जो पूरोहीद है उसे होता कहते हैं और वह एक शब्द का उच्छारण करता है वशट ठीक है तो इ यहां पर इसको क्रम विशिष्ट पदार्थ परम कहा गया है क्रम विशिष्ट मतलब क्रम विशेशन बन जाए जिस पदार्थ का ऐसा भेद ऐसी शुरुती ठीक है क्यों ऐसा कहा गया क्योंकि एक प्रसरता भंग भयेन और भक्षा नुवादेन क्रम मात्रश्य विधातु क्रिया का विधान करें फिर इसी विधी को हम दूबारा प्रयोक करें और बोलें कि पहले वो खाएगा तो एक ही साल जा करेंगे तो वाक्य दोश हो जाएगा ठीक है क्या हो जाएगी एक वाक्यता भंग हो जाएगी एक प्रसरता भंग हो जाएगी और यह एक वाक्य दोश न आ जाए ठीक है एक वाक्य प्रसरता एक प्रसरता भंग न हो जाए इस भाय से ठीक है इस दोश से बचने के लिए विशेशन बना देंगी हम इसका प्रथम जो है वो भक्षन क्रिया का विशेशन बन जाएगा और विशेशन बनने से दो वाक्य नहीं बनेंगे वाक्य एक ही बनेगा और क्रम को हम भक्षन क्रिया का विशेशन बना देंगे इससे अर्थ निकल जाएगा कि वशट करता जो है वह पहले खाए सर वो प्रतम खाए इस तरह वाक्यदोश नहीं होगा और इसको क्रम विशिष्ट पदार्थ परम कहा जाएगा ठीक है क्यों क्योंकि इसमें क्रम जो है वो विशेशन बन गया है उस दूसरे पदार्थ का जिसका विधान विधी कर रही है शुरुती कर रही है ठीक है अब छे प्रमान है पहला प्रमान है शुरुती तो कह रहे हैं यहाँ जो शुरुती प्रमान है सेयम सुरुती सायम सुरुती यह जो शुरुती प्रमान है यह इतर प्रमाना पेक्षया बलवती ये अपने बाद आने वाले पाँच प्रमानों की अपिक्षा बलवान है ठीक है क्यों तेशाम वचन कल्पनत द्वारा क्रम प्रमानत प्वात मतलब अगर इसके शुर्टिके बाद आने वाले जो प्रमान हैं अर्थ, पाठ, स्थान ये जो प्रमान आदी हैं इनके द्वारा यदि हम विधान करेंगे ठीक है इनके द्वारा यदि हम विधान करेंगे तो पहले हमें वहाँ पर वचन कलपना करनी पड़ेगी शुति की कलपना करनी पड़ेगी और फिर जो है हमको क्रम प्राप्त होगा और फिर जब क्रम का प्रमान प्राप्त होगा पहले एक दूसरी शुरुती की कलपना करो, फिर वो क्रम लेकर आएगी, फिर हम उसका विधान करेंगे, तो शुरुती क्या है, शुरुती के लिए किसी प्रमाण की आवशक्ता करने नहीं पड़ती, उसके लिए तो किसी चिछ की कलपना करने नहीं पड़ती, शुरुती आश्विन ग्रहनश्य पाठक क्रमात तृतिय स्थाने मतलब आश्विन ग्रहनश्य एक जगह पर तीन विधियों का तीन मंत्रों का विधान है ठीक है पहला मंत्र है एंद्रवायवं ग्रहनाती दूसरा मंत्र है मैत्रा वरुणम ग्रहनाती तीसरा मंत्र है आश्विनम ग्रह उसके बाद मैत्रा वरुणाएगा और उसके बाद आश्विन ग्रहनाती तीसरे स्थान पर है ठीक है तो कह रहें आश्विन ग्रहन अश्य पाठक क्रमा तृतिय स्थान ग्रहन अपर सकतो आश्विन ग्रहन का क्रम जो है वो तीसरा है तीसरे नमबर पर वो ग्रहन करेगा यह विधान यहाँ पर किया गया है लेकिन यदि शूति के अलावा हम किसी अन्य प्रमान से इसकी कलपना करेंगे तो पहले में शूति की कलपना करने पड़ेगी और तब करम का निरधारन होगा इस प्रकार पाट से शूति का कलपना करने में विलंब होगा लेकिन हमाँ यहाँ और एक दूसरी शुरूती मिलती है ठीक है एक शुरूती मिलती है स्वयम वहाँ पर उपस्थिता हो गई है और वो कहरें कि आश्विनों दशम उग्रहियते कि आश्विन का स्थान तीसरा नहीं है आश्विन तो दसवे नंबर पर आएगा और जब शुरूती यहां पर स्वय ग्रहन मित्युक्तम आश्विन ग्रहन दस्वे स्थान पर होता है यह बात हमें पता चलती है ठीक है मिमान सा सूत्र में यह बात कहीं गई है तो इस तरह से शुति जो है वो बल्वान होती है अन्य प्रमानों के अपिक्षा क्योंकि इसमें कल्पना नहीं करने पड़ती स्वर शुति स्वयम प्रमानित होती है ठीक है और अन्य प्रमानों में हमें कल्पना करने पड़ेगी शुति की तो इसलिए वहाँ पर देर ना लग जाए और काम जल्दी हो जाए इसलिए शुति जो है ज्यादा बल्वती होती है अपने बाद आने वाली अन्य प्रमानों की अप उसे कहते हैं अर्थक्रम ठीक है प्रयोजन के कारण क्रम का निर्णए किया जाए वह अर्थक्रम कहलाया जाएगा जैसे अगनिहोत्रम जुहोती यवागूम पचती यवागूम पचती अब यहाँ पर यदि हम क्रम देखें तो पहला नमबर आता है अगनिहोत्रम जुहोती क अगनी होत्र यग्य करता है होम करता है दूसरा क्रम से दूसरा स्थान आता है यवागूम पचती का ठीक है इसका दूसरा स्थान है तो यदि हम इस अगनी होत्र अगनी होत्रम जो होती यवागूम पचती इस विधी में यदि हम क्रम देखते हैं तो पहला अगनी होत्रम जो कि यहां पर अर्थक क्रम से हमें पता चलेगा कि पहले अगनिहोत्र करना है या पहले यवागु का पाचन करना है यवागु पकाना सलच niin अब यवागु पाक एक्रिया है ठीक है यहाँ पर करें अत्रही यवाग्वा हुमार्थत्वेन तत्थ पाक है प्रयोजन वश्यन पुर्व मनुष्ठियते अब जो अगनिहोत्र होम होता है वह यवागु से ही होता है ठीक है अगनिहोत्र होम में यवागु एक बहुत विश कि क्योंकि यवागू अगनिहोत्र होम में काम आता है अगनिहोत्र होम के संपादन में सहायक है यवागू के द्वारा ही अगनिहोत्र होम किया जाता है इसलिए इस प्रयोजन के कारण इस यवागू का पाक जो है इस व्यागू को पकाना जो है वह इस अगनिहोत्र होम से पह खेले की जानी चाहिए ठेक तो प्रयोजन के कारण जहाँ पर क्रम का Laurie को यहें अर्थ क्रम से नहीं देखें तो पहले अगनिहोत्रहोम हम कर लेंगे और क्रम केको पकाएंगे लेकिन फिर यवागु पका के किरेंगे क्या क्योंकि वो अगनिहुत्रहों में काम आती है ठीक है तो इसलिए यहां पर प्रेयोजन के कारण हमने करण बदल लिया और पहले वागू का पाक किया और फिर जा के अगनिहुत्रहों का संपादन किया अब यह जो अर्थक्रम नाम का प्रमाण है ये अपने बाद आने वाले पाठ क्रम प्रमान आदी से क्या है बलवान है ठीक है ये अर्थक्रम अपने बाद आने वाले प्रमानों से जादा बलवान हैं, कैसे ये था पाथ हम अनुस्ठाने, यदि हम पाथ क्रम के हिसाब से अनुस्ठान करेंगे, ठीक है, तो क्या होगा घृत्षट प्रयोजन बाध हो, धृत्रिष्टार थत्वम चैश्यात, यदि हम क्रम से ठीक यथा पाठ जैसा कि पाठ किया गया है जैसे कि विदी में पाठ किया गया है वैसा ही यदि हम अनुष्ठान करेंगे तो क्या होगा कोई प्रयोजन नहीं रह जाएगा पाठ क्रम के अनुसार यदि हम पहले अगनी होत्र होम करें और बाद में यवागू का अनु अद्रिष्ट की उत्पत्ति हमें माननी पड़ेगी ठीक है अद्रिष्टार्थत्वम चशाथ अद्रिष्टार्थ की उत्पत्ति हो जाएगी अद्रिष्टार्थ की उत्पत्ति क्यों होगी क्योंकि नहीं होमानंतरम क्रियमानश्य पाकस्य किंचे द्रिष्टम प्रयोजनम ती क्योंकि होम को हमने पहले कर लिया और उसके बाद हम पाक किक्रिया कर रहे हैं तो उसके बाद यवागू की कोई आविश्यक्ता रहे नहीं जाती होम जब पहले हो गया जिस होम में यवागू का इस्तिमाल करना था उस यवागू को हम बाद में बना रहे हैं तो उसके बा आने का द्रिष्ट प्रयोजन तो यह है कि वो हो मकाम आएगा ठीक है लेकिन होम के बाद यह हम उस यह वागू को बनाते हैं उसका कोई खास खारण रह नहीं जाता ठीक है इसलिए यहाँ पर एक तो अद्रिष्टार्थ की कल्पना हो जाएगी अद्रिष्टार्थ की प्राप्त होने वाला जो अपूरु है वो भी बाधित हो जाएगा ठीक है संपादन में भी बाधा आएगी तो अब इसके बाद जो तीसरा प्रमाण है पाठक क्रम अलक्षणम इसके बारे में बताते हुए कहते हैं कि पदार्थ बोधक वाक्या नाम यहां क्रम हैं सब आठक क्रम कहते हैं ठीक है क्रियाओं का विधान करने वाले या पदार्थों का विधान करने वाले वाक्यों का जो क्रम है उसी को पाठक क्रम कहते हैं ठीक है और पाठक क्रम जो है वह तसमाच पदार्था नाम क्रम आश्रियते और यही पाठक क्रम जो होता है यही क्रियाओं के अनुष्ठान के क्रम का आधार होता है ठीक है क्रियाओं का अनुष्ठान का क्रम क्या होगा इसको हम पाठक्रम के माध्यम से ही जान पाएंगे ठीक है आगे कहते हैं ये ने क्रमेण ये की यहाँ पर नहीं है ये ने क्रमेण वाक्यानी पठितानी मतलब जिस क्रम से अब दो जगे हैं वाक्य विधिवाक्य ठीक है एक तो मंत्रों में संहिताओं में ठीक है और दूसरा ब्रामन ग्रंतों में तो जिस क्रम से मंत्र गत या फिर ब्राह्मन गत विधिवाक्यों का पाठ किया जाता है वाक्यानी पठितानी उसी क्रम से तेनेव क्रमेड उसी क्रम से अधितानी अर्थप्रत्यम जन्यंती उसी क्रम से अध्ययन करने पर वे जो वाक्य हैं उन वाक्यों का अर्थ ग्यान होत उसी क्रम से अध्यन करने पर इन वाक्यों के अर्थ का ग्यान भी होता है और क्या होता है ग्यानक क्रम के अनुसार ही क्रियाओं का अनुस्ठान किया जाता है जैसा ग्यान तुम्हें होगा यह था प्रत्ययम्च जैसा ग्यान तुम्हें होगा उन विदिवाक्यों का उसी प् मंत्र पार्ट मतलब कि संगीता की अंतरगत आई गई जो मंत्र है उनका पार्ट दूसरा है ब्राह्मन पार्ट ठीक है ब्राह्मन गरंथों में आये होई पार्ट इसको और चितरह समझते हैं मंत्र पार्ट ज्यादा ताकतवर है ठीक हमारा ज्यादा बलवान होता है ब्राह्म दो तरह के पाठ होते हैं और मंत्र प्राठ के बारे में बता रहें कि तत्र आगने अगनिशुमियो कि पंध आगने और अगनिशुमियो का जो क्रम हैं उन यग्यों के अनुवाक्य संग्यक वाक्यों से निर्धारित किया जाता है मतलब आगने और अगनिशोमी यागों का जो क्रम है ठीक है पहले अगने फिर अगनिशोमी ये जो क्रम है ये क्रम किस से निर्धारित होता है उस यग्य के अनुवाक्य संग्यक वाक्यों के क्रम से निर्धारित होता है ठीक है और मतलब उस यग्य के विधिवाक्यों का जो क्रम है उस क्रम से ही इन यग्यों का पाठ भी इन यागूं का क्रम निर्धारित होता है ठीक है और वह यागूं का क्रम यागू का क्रम किसे अंदरधारित होता है वह यागू का क्रम मंत्रपाठ से ही निरधारित होता है मंत्रपाठ पर ही आश्रित रहता है मंत्रपाठ में जो क्रम रहेगा वही क्रम अनुष्ठान में भी रहेगा ठीक है मंत्रपाट का मतलब मंत्रों के अंतरगत जो वाकिय कहे गए है उनका जो क्रम रहेगा उसी के अनुसार अनुस्ठानों का और उसकी क्रियाओं का क्रम भी रहेगा ठीक है अब ये जो मंत्र पाठ है सचायम मंत्र पाठ हो ये जो मंत्र पाठ है ये ब्रहामन पाठाद बलियान ब्रहामन पाठ से ज़ादा बलवान होता है ठीक है कैसे कैरें अनुष्ठाने ब्रहामन वाक्या पिक्षया मंत्र पाठश अंतरंगत्वात क्योंकि अनुष्ठान कर्म में जब क्रिया की जाती है उस यग्या में जब अनुष्ठान किया जाता है यग्या अनुष्ठान करते वक्त ब्रहामन वाक्यों किया पिक्षया मंत पाथ जो होता है वह ज्यादा अंतरंग होता है ठीक है वह ज्यादा समीप होता है अनुष्ठान की ठीक है और ब्राह्मन वाक्य जो होते हैं वो उतने समीप नहीं होते हैं क्यों नहीं होते हैं कैसे कह रहें कि ब्राह्मन वाक्यम ही प्रयोगाद वही रेव इदम करतव्यम इ सिर्फ क्या करते हैं इदम करतव्यम ऐसा करना चाहिए इतना मात्र बता देते हैं और इतना बता कर वो खिरतार्थ हो जाते हैं मतलब दूर हो जाते हैं लेकिन मंत्र क्या होते हैं मंत्र पाठ क्या करता है मंत्राहा पुनाय प्रयोग काले व्याप्रियंते मंत्र काल तो क्रिया अनुष्ठान के काल में इनका व्यभार किया जाता है व्याप्रियंते क्रिया अनुष्ठान के समय इनका व्यभार किया जाता है इनको बोला जाता है और अनुष्ठान का क्रम जो है, अनुष्ठान की विदी का क्रम जो है, वो स्मरण के क्रम के अधिन रहता है, अनुष्ठान के क्रम अधिन रहता है, अनुष्ठान में कौन सी क्रिया किसी के बाद होगी, यह क्रम स्मरण के क्रम के अधिन पर रहता है, जैसा स्मरण होगा वै मंत्रों के क्रमों के अधिन रहता है इसलिए ये मंत्र पाठ जो है ये ज़्यादा अंतरंग है अनुष्ठान के ज़्यादा नजदीक है इसलिए ये ज़्यादा बलवान है ठीक है तो ब्रहमन वाक्यों की क्या वेश्यक्ता है ब्रहामन वाक्यों के क्या उपयोगीता है तो इस बात को बताने के लिए कह रहे हैं कि प्रयाजानाम समिधो यजती तनून पातम यजती ठीक है समिधो यजती मतलब समिध नामग्याक का अनुष्ठान करें तनून पात नामग्याक का अनुष्ठान करें ये जो इति एवम विधम पाठक क्रमाद्या क्रम है इस प्रकार से इस प्रकार का ये जो पाठक क्रम है कि इस यग्य के बाद वो यग्य करें उस यग्य के बाद वो यग्य करें ये जो इन यग्यों का क्रम है इस यग्यों के क्रम का आधार ब्रामन वाक्य है ब्रामन पाठ ह ठीक है तो ये क्रम जो है ब्रहामन पाठ के क्रम से ही ब्रहामन वाक्यों में जो क्रम बताय गया है उसी से पता चलता है कि किस यग्य के बाद कौन सा यग्य करना चाहिए इन यग्यों का क्रम क्या होगा अब यद्यपी ब्राह्मन वाक्यानी अर्थम विधाय कृतार्थानी यद्यपी ब्राह्मन वाक्यानी सिर्फ इतना कहकर कृतार्थ हो जाते हैं सिर्फ इतना बताकर इतना विधान करके कि इस यग्य के बाद उस यग्य को करना चाहिए इस इतना कहकर ही वह कृतार्थ हो जाते हैं दूर हो जाते हैं अब वो कैसे करना है कौन सों से ख्रिया होंगी ख्रियां को अक्रम क्या होगा वो तो सब हमको मंत्रों से पता चलता है कोगी वहाँ पर उपयोग भी मंत्र ही होते हैं तो ब्राह्मन वाके तो यद्यपी इन इस यग्य के बाद उस यग्य को करना ची है इस प्रकार यग्यों का याग्यों का आकरम बता कर कृतार्थ हो जाते हैं दूर हो जाते हैं लेकिन फिर भी ततापी, प्रयाजादी नाम क्रमसमार कांतरश्य अभावात, इन प्रयाजादीयों का ठीक है ये जो समिधो यजती, ये तनून पातम यजती ये जो प्रयाज नाम के जो अंग होते हैं, ठीक है उन प्रयाज आदी यग्यों के अंदर जो यग्या आते हैं ठीक है तो प्रयाज आदी नाम उन यग्यों के क्रम का समारक कोई अन्य वाक्य नहीं है कोई अन्य पद नहीं है ठीक है इन प्रयाज आदी याग्यों के क्रम को समर्ण कराने वाला कोई अन्य वाक्य नहीं है उन सम ब्रहामन वाक्यों को क्रम स्मारक के रूप में स्विकार कर लिया जाता है कि तुम जो है हमें यग्यों के क्रम का वरणन बताओ यग्यों के क्रम के वारे में बताओ उन यग्यों के क्रम का स्मर्ण कराओ और उसके बाद वो यग्यों को करना कैसे है ये मंत्रों के द्वारा हमें पता चलेगा ठीक है तो इस प्रकार से ब्राह्मन वाक्यों की अपनी विशेस्ता है लेकिन इस ज्यादा बलवान मंत्र है, मंत्र पार्ट है और मंत्र पार्ट की अपनी विशेस्ता है ठीक है